वुट्मॉर्निंग इस्टूरेंट्स इस ए सिस्टीन चैप्टर वे मसं इंडियन्स ठीक है प्रिसिद्ध भारतिये लोग हैं तो देखते हैं इस पहले इडनिफाय करते हैं पिक्चर्स को फिक्चर्स देखते हैं सबसे पहले और उनका हमें कुछ क्लूज दिये गए हैं और तो पर स्ट हमारी है पॉलिटिकल लीडर और पोएट सरोजनी नाइडू तो थी और पॉलिटिकल लीडर ती आजादी के बाद वह हमारी पहली ऐसी महिला थी जो महिला राज्यपाल बनी थी और इन्होंने काफी जो कविताइं कविताइं बंगाली भार्षा भीople इंहोंने में बहुत कोविता लिखती стало इसलिए इन्हें भारत की कोकिला के नाम से भी जाना जाता है सेकेंड इस सत्यजीत रेव आसकर विनिंग फिल्मेकर फिल्मेकर थे यह फेमस फिल्मेकर थे फिल्म्स बनाते थे और अपने लाइफ केरियर में इन्हें 11 इंटरनेशनल अवार्ड्स मिले थे थर्ड इस डांसर है हमारी सूनल मांसिंग एक इंडियन क्लासिकल डांसर थी और इनके जो में डांस वाम थे वह भरत नाट्टेम और उडीसी थे और इन्हें नॉमिनेट किया था बाइदर प्रेसिडेंट ओप इंडिया पार्लियमेंट का मेंबर बनने के लिए इन्हें प्रेसिडेंट के दौरा हमारी जो भारत के प्रेसिडेंट थे उससन है उन्होंने इन्हें नॉमिनेट किया था फॉर दा मेंबर ओफ पार्लियमें icemail oh है नेक्स है हमारे प्रीकाश पादुकोंस èक वैडमिंटन प्लियर थे इन्हें अपने बैडमिंटन के यह लिए अबंग बैडमिंटन केरियर में अट्जून उड़ और पद remedy अवार्ड वेडे से भी नवाज़ हैं और है अैसे पहले इंडियन प्लेयर थे जिन्होंने अपने केरियर में सारे इंग्लेंड ओपन बैडमिंटन चैंपिनिशिप को जीता था इस प्रकाश पादुकोन नेक्स्ट है हमारे मुजिशन है और सिंगर है मतलब इक ग्राइग भी है और मुजिक डिरेक्टर भी है शंकर महादेवन इनहें नैशनल आवार्ड से नवाज़ा गया है कापी बैस्ट मूजिक डिरेक्टर भी मिले हैं और यह सिंगीं करती है इसलिए सिंगर अवार्ड से भी नवाज़ा गया है और इनकी नाम की मुमबई में एक शंकर महादेवन अकेडमी है जो ऊनलाइन मच्चों को म्यूजिक सिखाती है नेक्स्ट इज एमफ हुसेन पेंटर हैं एमफ हुसेन इनका पूरा नाम है मकबूल फिदा हुसेन और इन्हें अपने कला के शेट में आर्ट के एरिया में काफी अपने केरियर में इन्हें काफी आउनर मिला है रिस्पेक्ट मिला है और पद्म भूशन आवार्ड से भी इन्हें नवाज गया था नेक्स्ट इज मुकेश मुकेश एक बहुती फेमस सिंगर थे और इनके भजन इनके सॉंग्स और इनकी जो भी गजले थी और जो भी इनका क्लासिकल मुजिक था वह काफी फेमस रहा है और काफी पसंद की रगता लोगों के थूर और इन्हें भी काफी नेशनल अवार्ड से राष्टिय पुरुस्कावों से नवाज गया है नेक्स्ट इस राजकपूर राजकपूर एक एक्टर थे शरी मेंकर थे इन्हें शो मैं के नाम से भी जाना जाता था फिल्म फियर अवार्ड और बैस्ट मेल एक्टर अवार्ड इनके इनके पास थे और मेरा नाम जोकर इनकी बहुती फेमस मोवी थी मेरा नाम जोकर और वो इनके कैरियर की लास्ट मोवी थी